इंस्टाग्राम पे आपने ये वाली वीडियो तो देखी होगी जिसमें एक सीन के बाद जब दूसरा सीन आता है उससे पहले कुछ क्लिप्स उड़ के आती है सेकंड सीन की और नेक्स्ट वाली क्लिप में ऐड हो जाती है। इसी तरीके से वीडियो चलती रहती है और मन करता है कि इस वीडियो को बस देखे जाए देखे जाए। पर इंस्टाग्राम रील्स पे ये वीडियो को देखना जितना आसान है उतना ही मुश्किल है इस वीडियो को एडिट करना। पर don't worry, आज मैं आपको इस वीडियो की एडिटिंग सिखाने वाला हूँ, वो भी एकदम बेसिक से। और यह वीडियो का पार्ट वन होने वाला है। इसके आगे और भी आपको काफ़ी सारे पार्ट्स देखने को मिलेंगे आगे आने वाली वीडियो में। पर आज हम बेसिक से थोड़ा सा हम प्रो तक जाएंगे जिससे आपको आसानी रहेगी सीखने में। तो चलो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे और सिखाता हूँ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस।
तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को फुल स्क्रीन पे कर लो ताकि आपको बेटर समझ में आए। अब यहाँ पे जो भी मटेरियल मैं यूज करूँगा वो सारे आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, तो आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेना। और जो भी ऐप्स मैं यूज करूँगा वो मैं आपको वीडियो के अंदर बताता जाऊँगा कि कौन सी ऐप है, कैसे उसको यूज करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम जो ऐप्स का यूज़ करेंगे, सबसे पहले कैपकट ऐप है, उसके बाद यहाँ पे बैकग्राउंड इरेजर ऐप है और वीपीएन की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि कैपकट ऐप यूज़ कर रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पे फ़ोटो रिटच की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पे वीपीएन को कनेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी वीपीएन को कनेक्ट कर रखा है। वीपीएन को कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको करना है, आपको कैपकट ऐप को ओपन कर लेना है। कैपकट ऐप को ओपन करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है और आपको अपनी वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। तो एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मैं ये वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पे इसका जो साउंड है, यहाँ पे मैं इसको पहले बंद कर देता हूँ ताकि प्रॉब्लम ना आए। तो अभी आप ये वीडियो देख सकते हो एकदम नॉर्मल है। यहाँ पे दो आदमी चल के आ रहे हैं बस ट्रेन स्टेशन पे, और यहाँ पे जो नेक्स्ट वाला पार्ट है ये ऐसा है कि ट्रेन आ रही है, ठीक है। अब इसको हम एक इफेक्ट में अप्लाई करेंगे, ये वाला इफेक्ट में हम अप्लाई करेंगे। ये वाला इफेक्ट आप देख सकते हो, वीडियो चलती रहती है तो एकदम से कुछ आ, आता है और वीडियो चलने लग जाती है। कुछ इसी टाइप का इफेक्ट है, ठीक है। इसी को हम बनाएंगे। तो सिंपली आपको करना है, आपको वीडियो को चलाना है और चलाने के बाद जहाँ तक इसको आपको रखना है, जैसे मैं इस, आ, मैं इसको तीन सेकंड के करीब रखूँगा, तीन या चार सेकंड, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैं स्प्लिट कर दूंगा और ये जो पार्ट है इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, ओके। उसके बाद यहाँ पे ट्रेन वाला पार्ट है, तो ट्रेन वाले पार्ट में इसको हम चलाते हैं। तो ये यहाँ से मैं इसको लेता हूँ, यहाँ से, और इसको मैं कर देता हूँ वीडियो पे क्लिक करके स्प्लिट कर देता हूँ और ये वाला पार्ट को मैं डिलीट कर देता हूँ। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो पार्ट स्टार्टिंग वाले पॉइंट पर आना आप सेकंड वाली वीडियो के, और यहाँ पे आप इस पे क्लिक करना, इसको फुल स्क्रीन मोड पे ऑन कर लेना और इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। स्क्रीनशॉट लेने के बाद यहाँ पे आपको एक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी, बैकग्राउंड इरेजर ऐप। ये आप देख सकते हो, इसको आप इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद ओपन करना। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको लोड इमेज पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है। फ़ोटो को सिलेक्ट करने के बाद इसको आप क्रॉप कर लेना और क्रॉप करने के बाद यहाँ पे आपको बस ट्रेन ट्रेन का पार्ट को आपको रखना है और बाकी पार्ट को आपको रिमूव कर देना है। तो यहाँ पे आप मैनुअल पे क्लिक करके साइज़ को एडजस्ट कर लेना कितनी आपको रखनी है, उसके बाद ऐसे रिमूव कर देना। तो यहाँ पे मैं रिमूव कर देता हूँ इसको जल्दी से, बस हमको ट्रेन वाला पार्ट ही चाहिए। तो यहाँ पे मैंने रिमूव कर लिया है ट्रेन वाला पार्ट। उसके बाद आपको डन पे क्लिक करके इसको आपको सेव कर देना है। उसके बाद आपको करना क्या है, वापस आपको आ जाना है कैपकट ऐप के अंदर। उसके बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे जैसे ही ये ट्रेन वाला पार्ट यहाँ पे है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम ओवरले पे क्लिक करेंगे, एड ओवरले करना और जो आपने बनाया अभी पीएनजी उसको यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है। तो यहाँ पे मैं ऐड कर लेता हूँ पीएनजी को और इसको आपको एकदम बराबर लेवल पे सेट करना है। जैसे ट्रेन आ रही है तो, तो यहाँ पे ये एकदम सही है, सही बैठ रहा है, ठीक है। अब इसको हम करेंगे क्या, वीडियो पे आप ऐसे क्लिक करना, मतलब ये जो फोटो है इस पर आप क्लिक करना और इसको आगे की तरफ ऐसे इतना ले आना, ठीक है, इतना ले आना। और लाने के बाद यहाँ पे आपको करना, आपको स्प्लिट कर देना है, वीडियो पे फोटो पे क्लिक करके स्प्लिट करना और ये वाला जो पार्ट है इसको आप डिलीट कर देना। और इस वाले पार्ट को हम आगे की तरफ रखेंगे, वीडियो के ये जो वीडियो चल रही है इसके हम आगे की तरफ रखेंगे, ठीक है। तो इसको आप जूम करके एडजस्ट कर लेना कि एकदम सही बैठ रहा है ये, तो एकदम सही बैठ रहा है। उसके बाद यहाँ पे हम की फ्रेम देंगे। अब की फ्रेम कैसे देना है, तो आपको वीडियो के ये जो फोटो है इसके लास्ट वाले पॉइंट पर आना यहाँ पे, और यहाँ पे आपको एक की फ्रेम देना है, इस पर क्लिक करना तो एक की फ्रेम लग जाएगा। उसके बाद आपको इधर की तरफ इसको खसकाना है यहाँ पे, तो इसको तो सबसे पहले तो आप इसको इतना रख लेना, बस आपको थोड़ा सा इसको दिखाना है, इतना कितने सेकंड पे आपको दिखाना है वो, तो आप इतना आप स्प्लिट कर लेना। और उसके बाद यहाँ पे हमने एक की फ्रेम यहाँ पे दी है लास्ट में। उसके बाद यहाँ पे हम आगे वाले पॉइंट पे जाएंगे स्टार्टिंग पे, और स्टार्टिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको अब इसको मोशन में दिखाना है, तो आपको मोशन में इधर से आते हुए दिखाना है या फिर आपको नीचे से आते हुए दिखाना है या फिर आपको लेफ्ट से ऐसे आते हुए दिखाना है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मैं इसको इधर की तरफ करता हूँ, ठीक है। तो आप देखना ये ट्रांजिशन कुछ ऐसा आएगा एकदम से, ठीक है। तो यहाँ पे ये कुछ ऐसा आएगा। अगर आप यहाँ पे की फ्रेम पे जाते हो वापस ये वाली की फ्रेम पे और इस वाले को आप नीचे की तरफ कर देते हो तो यहाँ पे नीचे से आएगा, अब देखना आप, ठीक है। तो एकदम सही ट्रांजिशन बना है ये वाला। तो ऐसे आप इसको बना सकते हो। अब इसको यहाँ पे हम थोड़ा सा और एडजस्ट करेंगे, तो यहाँ पे आप ये जो वीडियो है ऊपर वाली, इसके आप एनिमेशन पे जाना और यहाँ पे आपको एनिमेशन दिखेगा शेक वाला, तो आप शेक वाले पे क्लिक कर देना। तो यहाँ पे आपको शेक वन, शेक टू और शेक थ्री दिखेंगे, तो आप जो भी आपको सही लगता है वो वाला आप लगा लेना। तो यहाँ पे मैं ये वाला लगा के देखता हूँ, इसको 0.5 पे रख के राइट पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे इसको हम चलाते हैं वीडियो को, तो एकदम सही ट्रांजिशन आया, एकदम परफेक्ट बेटा है। ओके, अब इसी तरीके से हम यहाँ पे अब क्या करेंगे, अब नेक्स्ट वाले ट्रांजिशन को बनाएंगे। अब नेक्स्ट वाले ट्रांजिशन को बनाने के लिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस वीडियो को हम यहाँ तक इतना रख लेते हैं बस एग्जाम्पल के लिए, आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेना। उसके बाद इसको मैं स्प्लिट कर देता हूँ। स्प्लिट करने के बाद यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इस वाले पार्ट को मैं डिलीट कर दूंगा। तो यहाँ पे आप क्या करना, प्लस पे क्लिक करना और यहाँ पे आप अपनी वीडियो को इंपोर्ट कर लेना, जो वीडियो आप नेक्स्ट में दिखाना चाहते हो। तो नेक्स्ट में मैं ये वाली वीडियो को दिखाना चाहता हूँ, आप देख सकते हो ये वाली, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ से स्प्लिट कर लेता हूँ, इतना मैं स्प्लिट कर लेता हूँ इसको। और अभी आप ये वीडियो भी देख सकते हो, वीडियो कैसा है। तो वीडियो कुछ ऐसा है। अब इसको हम एनिमेशन में दिखाएंगे। तो एनिमेशन हम ये वाला करेंगे, इसके अंदर आप देख सकते हो एकदम से उड़ते उड़ते आती है सारी चीज़ें और वीडियो बन जाती है। तो ऐसा ही कुछ इफेक्ट को हम अप्लाई करना सीखेंगे। तो सबसे पहले तो हमको करना है, यहाँ पे हमको स्क्रीनशॉट को लेना है। तो यहाँ पे हम स्टार्टिंग वाले पॉइंट के आएंगे, ये जो वीडियो है इसके स्टार्टिंग पॉइंट पे आना आप, ओके। और यहाँ पे आप क्या करना, ऐसे जूम कर लेना और इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। स्क्रीनशॉट लेने के बाद यहाँ पे आपको एक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी। अब ये वाली ऐप आप देख सकते हो, फ़ोटो रिटच है, इसको आप इंस्टॉल कर लेना और ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको फ़ोटो इरेजर पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपने स्क्रीनशॉट को इंपोर्ट कर लेना है जो आपने लिया है। और इधर स्क्रॉल करना और यहाँ पे आपको क्रॉप का ऑप्शन दिखेगा, तो मैं क्रॉप पे जाता हूँ और इसको मैं क्रॉप कर लेता हूँ और राइट पे क्लिक आप कर देना। उसके बाद यहाँ पे कुछ ऐसा आ जाएगा, तो इसको क्रॉप में सही ढंग से कर लेता हूँ इतना, अब सही है। अब यहाँ पे आपको करना है, यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको एनिमेशन में आते हुए किसको दिखाना है, आपको यहाँ पे ज़मीन को दिखाना है या फिर ये जो ब्रिज आपको दिख रहा है ये आपको दिखाना है या फिर आपको स्काई मतलब ये ट्रेन व्रेन दिखाना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम नीचे का जो पार्ट है ज़मीन का, ये वाला पार्ट हम दिखाएंगे। उसके बाद एनिमेशन में आता हुआ हम ये ब्रिज को दिखाएंगे, उसके बाद हम ट्रेन को इसके ऊपर चला देंगे। अब आपको समझ में नहीं आ रहा होगा तो अब मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। तो सिंपली आपको करना है, जो पार्ट आपको दिखाना है, जैसे मुझे यहाँ पे ब्रिज को दिखाना है, ब्रिज वाले पार्ट को दिखाना है, सॉरी मुझे ज़मीन वाले पार्ट को दिखाना है, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, ये वाले पार्ट को हटा दूंगा यहाँ से। तो आप क्विक रिपेयर पे जाना और यहाँ पे आप क्या करना, ये जो पार्ट है ब्रिज वाला, इस पर आप क्या करना है, इसे ड्रॉ कर लेना। तो इससे क्या होगा, ये जो ब्रिज वाला पार्ट है ये हट जाएगा। और हटाना कैसे है तो वो मैं आपको बता ही रहा हूँ, ठीक है। तो आप ऐसे ड्रॉ कर देना जो पार्ट आपको हटाना है।
तो आप देख सकते हो हट चुका है ये। उसके बाद यहाँ पे ब्रिज को भी हमको हटाना है, तो ब्रिज पे भी हम ड्रॉ कर लेते हैं। ड्रॉ करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ये भी हट चुका है। तो ऐसे आप रिमूव कर लेना। तो आपने यहाँ पे ब्रिज को हटा दिया। उसके बाद यहाँ पे इसको आपको सेव कर लेना है गैलरी में। तो यहाँ पे आप सेव पे क्लिक करना और यहाँ पे आपको सेव का ऑप्शन दिखेगा, तो सेव कर लेना। उसके बाद यहाँ पे आपको वापस क्या करना है, वापस आपको फोटो इरेजर ऐप में आना है, वापस आपको वही फोटो को सिलेक्ट करना है जो आपने स्क्रीनशॉट लिया है, और यहाँ पे आपको क्रॉप पे जाना है और यहाँ पे आप इसको क्रॉप कर लेना। तो यहाँ पे आपको जो पार्ट दिखाते दिखाने हैं उन पार्ट को आप क्या करना, रिमूव करना है आपको। अब यहाँ पे हमने पहले ब्रिज को हटाया था, अब यहाँ पे हम इस ट्रेन को हटा देते हैं, ठीक है। ट्रेन को हटाने से पहले यहाँ पे हमको ये ब्रिज और ये जो नीचे का पार्ट है ये हमको पूरा ही हटाना है, तो स्टार्टिंग में लगाने के काम आएगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्विक इरेज, क्विक रिपेयर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप ऐसे ड्रॉ कर देना, ठीक है, क्योंकि हमको ये नीचे का जो पार्ट है पूरा ही हटाना है, बस हमको इसका इसका है या फिर ऐसा ही कुछ दिखाना है। तो चलो हम इसको ड्रॉ कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसने हटा दिया है एक, और इसको भी हम हटा देते हैं, इसको भी, इसको भी और इसको भी। तो यहाँ पे सेव हो जाएगा अपनी गैलरी में, आप सेव कर लेना ऐसे, ठीक है। तो इसको भी हम सेव कर लेते हैं। उसके बाद वापस हम इरेजर पे जाते हैं। अब हमारा लास्ट काम ये वाला है कि हमको वापस जाना है और इसको वापस हम कर लेंगे क्रॉप। तो आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी तभी आपकी ये वीडियो बनेगी, क्योंकि इस वीडियो ये वीडियो बनाना मतलब माथा ख़राब करने के बराबर है। तो सिंपली यहाँ पे हम क्रॉप कर लेते हैं इसको, थोड़ा सा यहाँ पे रह गया। क्रॉप करने के बाद सिंपली वापस क्विक रिपेयर पे जाना और यहाँ पे हमको अब ट्रेन वाले पार्ट को रिमूव करना है। उसके बाद हमको वापस और भी काम करने हैं। तो सबसे पहले तो हम इस ट्रेन को रिमूव करेंगे। ट्रेन यहाँ पे रिमूव हो चुकी है। तो ऐसे आप ड्रॉ कर लेना, जिससे क्या होगा, ये जो ट्रेन वाला पार्ट है ये आपका रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो रिमूव हो चुका है। तो सिंपली आप राइट पे क्लिक कर देना और इसको आप सेव कर लेना गैलरी में, ठीक है। सेव हो जाने के बाद यहाँ पे हम वापस चलते हैं कैपकट ऐप के अंदर और हमारे प्रोजेक्ट पे हम चले जाते हैं यहाँ पे। तो हमारा फर्स्ट वाला तो हो ही गया था, अब सेकंड वाले में यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाले पार्ट है। ये वाले पार्ट में हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे आप प्लस पे क्लिक करना और यहाँ पे आप क्या करना, फोटो पे आना और सबसे पहले तो वो फोटो को लेना जिसमें आपका ब्लैंक है, कुछ भी पार्ट नहीं आ रहा है। तो ये वाला ब्लैंक पार्ट है, इसको आपको दिखाना है, बस थोड़ा सा आपको दिखाना है।
तो इसको आप वन सेकंड या फिर टू सेकंड के करीब रख लेना। तो यहाँ पे मैं इसको इतना एडजस्ट कर लेता हूँ, अगर हमको ज़रूरत पड़ेगी तो हम इसको कम ज़्यादा कर लेंगे। तो सबसे पहले तो देखो यहाँ पे ये ये ब्लैंक पार्ट है, तो यहाँ पे सबसे पहले आएगा नीचे वाला पार्ट, उसके बाद ब्रिज उड़ता हुआ आएगा, उसके बाद ट्रेन चलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले रखा है ये ब्लैंक पार्ट, उसके बाद यहाँ पे हम प्लस पे क्लिक करेंगे और जो हमने गायब किया था ब्रिज वो यहाँ पे हम यहाँ पे लगाएंगे। तो यहाँ पे आप ऐड कर देना, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये आ चुका है। उसके बाद आपको इसको भी आपको स्प्लिट कर देना है और फालतू पार्ट को आपको डिलीट कर देना है। उसके बाद वापस आप प्लस पे क्लिक करना और यहाँ पे आप क्या करना है, यहाँ पे आप अब वो वाले पार्ट को लगा देना जिसमें ब्रिज वाला जो पार्ट है जिसमें ट्रेन नहीं आ रही है, तो आप ऐड कर देना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये ब्रिज वाला पार्ट है जिसमें ट्रेन नहीं है, इसको भी हम यहाँ पे स्प्लिट कर देते हैं और जो इसको भी हम डिलीट कर देते हैं क्योंकि हमको कम कम ही चाहिए। तो देखो सबसे पहले तो ये ब्लैंक पार्ट, उसके बाद ये आएगा, उसके बाद ये, उसके बाद ये ब्रिज और फिर ट्रेन चलते हुए आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये वाला स्क्रीनशॉट आपने ले ही रखा था, तो इसको हमको लेने की ज़रूरत नहीं है। तो हम क्या करेंगे, सिंपली आपको करना है, आपको आ जाना है बैकग्राउंड इरेजर ऐप के अंदर। अब यहाँ पे हम कटआउट करेंगे, तो कटआउट करने के लिए यहाँ पे हम लोड इमेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको वो स्क्रीनशॉट को ले लेना है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में लिया था ना हमने, ये वाला, इसको हमको क्रॉप कर देना है और क्रॉप करने के बाद डन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे हमको सबसे पहले हम क्या दिखाएंगे, ज़मीन वाला पार्ट को दिखाएंगे। तो आप क्या करना, ऊपर का जो भी पार्ट है वो आपको हटा देना है, जैसे ब्रिज वाला पार्ट है और स्काई वाला पार्ट है, इसको आपको रिमूव करना है। तो आप मैनुअल पे क्लिक करना और साइज को एडजस्ट कर लेना, उसके बाद आप इसे रिमूव कर देना। आप एकदम आराम आराम से इसको रिमूव करना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस पार्ट को मैंने इरेज कर लिया है। इरेज करने के बाद आपको डन पे क्लिक कर देना है। डन पे क्लिक करने के बाद इसको आपको सेव कर देना है। अब यहाँ पे हमको ब्रिज, हमारा ज़मीन वाला पार्ट हो चुका है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब एक और बार हम इस इमेज को लेंगे, ये जो हमने स्क्रीनशॉट लिया था, इस स्क्रीनशॉट को यहाँ पे वापस हम ऐड करेंगे बैकग्राउंड इरेजर ऐप के अंदर और यहाँ पे आपको राइट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको करना है, आपको ये ब्रिज ब्रिज वाला पार्ट लेना है और बाकी पार्ट को आपको हटा देना है। तो यहाँ पे मैं चलो इसको भी कर लेता हूँ जल्दी से, ब्रिज वाला पार्ट को मैं रखता हूँ और जो बाकी पार्ट है इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। आप अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग देख लेना आपको कैसा पार्ट आपको दिखाना है, उसके बाद ही आप यहाँ पे उसको इरेज करना वो वो पार्ट को, ठीक है। ये थोड़ा सा एडवांस हो जाएगा क्योंकि इसके अंदर मेहनत ज़्यादा है और ये वाला थोड़ा लेंथी प्रोसेस भी है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको इरेज कर लेता हूँ जल्दी से।
और यहाँ पे मैं ट्रेन को भी इरेज करूँगा क्योंकि मेरे को बस ब्रिज ब्रिज ही चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने इस वाले पार्ट को एकदम इरेज कर लिया है और आपको राइट पे क्लिक करके इसको आपको सेव कर देना है। इसी तरीके से आपको जो ट्रेन वाला पार्ट है इसको भी आपको करना है, आपको बस ट्रेन ट्रेन को रखना है और बाकी पार्ट को आपको इरेज कर देना है। ओके, तो यहाँ पे हम कैपकट ऐप को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे हम हमारे प्रोजेक्ट पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे हमारा ये प्रोजेक्ट है। उसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप इमेजेस देख सकते हो हमने ऐड कर रखी है। सबसे पहले यहाँ पे ब्लैंक है, उसके बाद यहाँ पे पेड़ पौधे आएंगे और उसके बाद ये ब्रिज आ जाएगा और हमारी ट्रेन चल जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे आप क्या करना है, स्टार्टिंग वाले पॉइंट पे आना, जो आपका वीडियो का, जो आपका वीडियो का पार्ट है उसके, और एड ओवरले पे आना और यहाँ पे आपने जो पी एन जीज बनाए हैं पहले आप ज़मीन का ले लेना। ठीक है, तो यहाँ पे मैं फ़ोटो पे आ जाता हूँ और यहाँ पे ज़मीन वाला जो पार्ट है ये वाला, इसको मैं ऐड कर लेता हूँ। और ऐड करने के बाद इसको आपको एकदम बराबर लेवल पे इसको सेट कर देना है। बराबर लेवल पे सेट करने के बाद यहाँ पे आपको करना है, आपको इसको स्टार्टिंग वाले पॉइंट पे ले जाना है, यहाँ पे जहाँ पे आपका ये ब्लैंक इमेज था, इसके आपको जैसे आपकी ये ट्रेन चल रही है इसको आपको यहाँ तक ऐसा एनिमेशन में आएगा ये, तो इसको आपको यहाँ से ये जो आपकी इमेज है ये वाली सेकंड वाली, इसको यहाँ तक आप स्प्लिट कर देना इसको। यहाँ पे आप देख सकते हो इतना, तो आप इसको इतना स्प्लिट कर देना ताकि ये वाला पार्ट एनिमेशन में आए। ठीक है, तो एनिमेशन में दिखाने के लिए यहाँ पे आपको करना है, इस पर क्लिक करना, इसके लास्ट वाले पॉइंट पे आना, यहाँ पे एक की फ्रेम देना और इसको आप स्टार्टिंग वाले पॉइंट पे आना यहाँ पे और इसको ऐसे नीचे की तरफ ले आना, तो ये कुछ ऐसे एनिमेशन में आ जाएगा। ठीक है, तो ये तो आ गया, एक ये हो गया। उसके बाद यहाँ पे हम ब्रिज वाला पार्ट को लगाएंगे, तो आप ब्रिज वाले इमेज पे आ जाना यहाँ पे, और आप क्या करना है, यहाँ पे एड ओवरले पे क्लिक करना और यहाँ पे जो ब्रिज वाला पार्ट था उसको आपको यहाँ पे ऐड कर लेना। ऐड करने के बाद इसको आप बराबर लेवल पे इसे सेट कर लेना। तो ये ब्रिज वाला पार्ट है, इसको मैं बराबर लेवल पे सेट करने के बाद यहाँ पे मैं इसको इतना लगा लेता हूँ इस वाली इमेज तक, यहाँ तक। और इसको मैं यहाँ पे जैसे ये वीडियो चालू होती है, मतलब ये फोटो रहता है ब्रिज वाला, यहाँ तक मैं क्या करूँगा इसको स्प्लिट कर दूँगा और फालतू पार्ट इधर से डिलीट। और यहाँ पे हमको वही काम करना है, यहाँ पे आपको ऐसे आना है स्टार्टिंग वाले पॉइंट पे यहाँ पे, और यहाँ पे आपको एक की फ्रेम देना है, तो आप की फ्रेम पे क्लिक करना, उसके बाद स्टार्टिंग वाले पॉइंट पे आना इसके, और इसको आप ऊपर की तरफ कर देना यहाँ पे ऐसे। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ ऐसे एनिमेशन में आएगा, आप देख सकते हो, ये फर्स्ट सेकंड और ये। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही स्लो में आ रहा है, इसको हम थोड़ा सा फास्ट करेंगे। तो आप इमेज जो होगी उसको आप थोड़ा सा ऐसे ट्रिम कर लेना। ठीक है, तो यहाँ पे आप क्या करना है, ऐसे की फ्रेम दे देना। तो यहाँ पे हम की फ्रेम दे देते हैं।
ठीक है। तो यहाँ पे अब ये थोड़ा जल्दी से आएगा ये, ठीक है। उसके बाद इसको भी हम यहाँ पे बराबर सेट कर लेते हैं और इसको हम ट्रिम कर लेते हैं इतना, ताकि हमको थोड़ा फास्ट दिखे। उसके बाद इसको भी मैं यहाँ से ऐसे ट्रिम कर लेता हूँ इतना इस इमेज तक। तो यहाँ पे मैं की फ्रेम दे देता हूँ। तो यहाँ पे मैं इसको इत-, इतना लगाता हूँ और यहाँ पे मैं एक की फ्रेम इसके बराबर लेवल पे इसे सेट कर देता हूँ कि जैसे इस आता है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखना कुछ ऐसा एनिमेशन में आएगा, ठीक है, ऐसे कुछ आएगा। उसके बाद यहाँ पे हम, अ, अब ट्रेन को चलाएंगे। तो अब ट्रेन वाले पार्ट को लगाना है आप यहाँ पे आपको। तो ये जो पार्ट है यहाँ पे आपको ट्रेन लगाना है। तो आपको क्या करना है, ये जो आपकी वीडियो होगी यहाँ पे आपको वापस आना है, वही काम करना है। एड ओवरले पे आके आपने जो ट्रेन का लिया था ना, पीएनजी बनाया था, उसको आपको यहाँ पे ऐड करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो ट्रेन का पीएनजी है, तो इसको मैं एकदम ऐसे सेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसको ऐसे सेट कर लिया है। सेट करने के बाद इसको मैं यहाँ पे इस, इसके इस वाले पॉइंट तक लगाऊंगा यहाँ पे, और जैसे हमारी वीडियो चलती है उसके यहाँ पे हम स्प्लिट कर देंगे, फालतू पार्ट को आपको डिलीट कर देना है, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे हम एक की फ्रेम देंगे जैसे ही ट्रेन चल रही है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक की फ्रेम आपको देना है। उसके बाद आपको करना है, यहाँ पे आपको स्टार्टिंग वाले पॉइंट पर आना है और यहाँ पे आपको ट्रेन को एकदम छोटा कर देना है और इसको आपको ऐसे यहाँ पे लगा देना है, ठीक है। जैसे चलते हुए आइए, देख सकते हो ऐसे, ठीक है। अब यहाँ पे आपका जो, ए, ये जो ट्रांजिशन है पूरा कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे मैं इसको आपको चला के बता देता हूँ, पूरा वीडियो हम चला लेते हैं ताकि आपको पूरा ही समझ में आ जाए। ठीक है, ये आ गया। उसके बाद ये, ये, ये ट्रेन चल गई, ठीक है। तो ये वाला ट्रांजिशन पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब एक ट्रांजिशन हमको देना है जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, उसको भी हम बनाना सीख लेते हैं। तो सबसे पहले इस ट्रेन का जो ये जो पार्ट है इसको हम डिलीट कर देते हैं। अब यहाँ पे हम जो ट्रांजिशन सीखेंगे वो सीखेंगे, ये देख सकते हो आप, ये वाला ट्रांजिशन एकदम उड़ता हुआ आता है इलेक्ट्रिक लाइट में और छप जाता है। इस वाला ट्रांजिशन को हम बनाएंगे, तो चलो इसको हम बनाते हैं। तो सबसे पहले तो इस वीडियो को हम जो हमने अभी बनाई है ये वाली, इसको तो हम सेव कर लेते हैं गैलरी में। उसके बाद यहाँ पे हमको ऐप की ज़रूरत पड़ेगी, अलाइट मोशन ऐप की, ठीक है। तो अलाइट मोशन ऐप आपके पास नहीं है तो आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेना, ओके। तो इसको हम सेव कर लेते हैं। उसके बाद चलते हैं हम अलाइट मोशन ऐप के अंदर।
तो सिंपली आपको करना है, यहाँ पे आपको अलाइट मोशन ऐप को ओपन कर लेना है, यहाँ पे आपको न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्रिएट प्रोजेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया पे आना है और यहाँ पे आपको अपनी वीडियो को इंपोर्ट कर लेना है जो वीडियो आपने एक्सपोर्ट की है। वीडियो को इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पे जैसे ही मतलब आपका पूरा कंप्लीट हो जाता है उस पार्ट तक यहाँ तक आपको इसको रखना है और इतना ट्रिम कर देना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम वापस प्लस पे क्लिक करेंगे। अब जो वीडियो आपको दिखानी है तो यहाँ पे मुझे एक वीडियो को दिखाना है, ये वाली वीडियो है वो, ठीक है, ये वाली आप देख सकते हो, ये ऐसे ट्रेन चल रही है और यहाँ पे जो लिखा रहा है इसको हमको एनिमेशन में दिखाएंगे हम। तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे जहाँ से आपको इसको रखना है वहाँ पे आप क्या करना है, इसको स्प्लिट कर देना है ऐसे। तो इसको मैं इतना ट्रिम कर देता हूँ और उसके बाद इसको मैं लगा देता हूँ वीडियो के यहाँ पे, ठीक है। और आप क्या करना है, यहाँ पे आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, तो आप इस पर क्लिक करना और यहाँ पे आप ऐसे स्क्रीनशॉट ले लेना। स्क्रीनशॉट लेने के बाद वापस आपको करना है, यहाँ पे आपको बैकग्राउंड इरेजर ऐप के अंदर आना है और यहाँ पे आप लोड इमेज पे क्लिक करना और यहाँ पे जो आपने स्क्रीनशॉट लिया है उसको यहाँ पे आप ऐड करना और यहाँ पे आप ऐसे इसको ट्रिम कर लेना, ठीक है, और राइट डन कर देना। अब यहाँ पे आपको ये वाला पार्ट चाहिए, बस आपको ये जो लिखा हुआ है ना, मतलब स्टेशन का नाम है या फिर क्या है, तो ये आपको लिखा हुआ है, बस आपको रखना है और बाकी पार्ट को इरेज कर देना। तो चलो यहाँ पे मैं जल्दी से कर लेता हूँ ये पार्ट को इरेज, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं ताकि वीडियो और ज़्यादा लंबा नहीं हो, पहले ही बहुत लंबा हो चुका है वीडियो। तो यहाँ पे मैंने इसको पूरा इरेज कर लिया, आप देख सकते हो यहाँ पे ये ये रखा है मैंने, और डन पे मैं क्लिक कर देता हूँ, इसको मैं सेव कर लेता हूँ गैलरी में, ओके। उसके बाद वापस हम चलते हैं अलाइट मोशन वाले प्रोजेक्ट पे और यहाँ पे हम आ जाते हैं। अब यहाँ पे स्टार्टिंग वाले पॉइंट पे हम यहाँ पे आ जाते हैं, इसके यहाँ पे जैसे स्टार्ट होता है। उसके बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, आपको प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया पे आना है और जो इमेज आपने अभी सेव की है उसको यहाँ पे आपको रखना है और इसको आपको एडजस्ट कर लेना है। आप देख सकते हो ये, तो इसको आपको एडजस्ट कर लेना है इसके बराबर। उसके बाद यहाँ पे हम करेंगे क्या, यहाँ पे आपको इस ये जो इमेज होगी इसको आप आगे की तरफ ऐसे ले आना इतना, तो तो मैं इसको इतना ले आता हूँ और यहाँ पे इसको मैं इतना ट्रिम कर देता हूँ ऐसे, ठीक है, क्योंकि ये एकदम से चिपकेगा इस पर, ठीक है। अब यहाँ पे आपको इसको ऐसे उड़ते हुए कैसे दिखाना है, तो सिंपली आप क्या करना है, ऐसे इमेज पे आप क्लिक करना और यहाँ पे आप क्या करना है, इसके लास्ट वाले पॉइंट पे आना। लास्ट वाले पॉइंट पे आने के बाद यहाँ पे आपको मूव एंड ट्रांसफॉर्म का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना और यहाँ पे आपको की फ्रेम का ऑप्शन दिखेगा, तो इस पर क्लिक कर देना, तो एक की यहाँ पे लग जाएगी। उसके बाद आना आप आगे वाले पॉइंट पे, यहाँ पे यहाँ पे। उसके बाद आप क्या करना, यहाँ पे आप एक और की फ्रेम दे देना, इस पे प्लस पे क्लिक करके, और इसको आप क्या करना, ऐसे नीचे की तरफ ले आना ऐसे, ठीक है। तो ये उड़ता हुआ ऐसे आएगा, आप देख सकते हो। इसको आप चाहते हो रोटेट, मतलब ये थोड़ा मूव होते हुए आए, तो यहाँ पे आप क्या करना, बीच में एक की फ्रेम दे देना। तो आप यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना एक बार और इसको ऐसे कर देना, ठीक है। ये तो यहाँ पे ये कुछ ऐसे आएगा, आप देख सकते हो, उड़ता हुआ ऐसे आएगा और छप जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको इसमें इलेक्ट्रिक लाइट देना है, तो वो हम कैसे देंगे, तो सिंपली आप इस पर क्लिक करना, इमेज पे इफेक्ट में जाना और यहाँ पे एड इफेक्ट पे क्लिक करना, और यहाँ पे आप और यहाँ पे आपको सर्च करना है इलेक्ट्रिक एड्ज, ये आप सर्च कर लेना, इलेक्ट्रिक एड्ज ये आपको सर्च करना है, इस पर क्लिक करना और स्टैंडर्ड सेटिंग पे जाना, और सिंपली यहाँ पे आपको करना है, यहाँ पे आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, और यहाँ पे आपको सबसे पहले तो कलर सिलेक्ट कर लेना। तो यहाँ पे ये जो ये वाला कलर है, आप चाहो तो रेड कलर जो भी आपको पसंद आता है वो आप सिलेक्ट कर लेना। कलर को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको एडजस्टमेंट कर सकते हो। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी आपको थिक थिकनेस आपको कितनी दिखानी है, मोटाई। उसके बाद आपको डिस्टेंस आपको कितना इसको रखना है, तो डिस्टेंस आप एकदम, मैं एकदम माइनस कर देता हूँ। और डिटेल यहाँ पे आपको इसको मतलब कितना आपको इसको लहराते हुए दिखाना है, तो यहाँ पे इसको मैं इतना ऐसे लहराते हुए दिखा देता हूँ। और यहाँ पे हम डिस्टोरेशन है तो इसको हम कम कर लेते हैं ताकि ये इसके ऊपर सही बैठे इतना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम कलर तो आपको मैंने बता ही दिया, अल्फ़ा आपको कितना रखना है, तो अल्फ़ा यहाँ पे मैं इसको, और ग्लो आप देख सकते हो आपको ग्लो कितना दिखाना है, यहाँ पे मैं ग्लो इसको फुल कर देता हूँ ताकि बढ़िया दिखे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप मास्क पे क्लिक करना और इसकी जो स्ट्रेंथ है ना, स्ट्रेंथ आप अभी जीरो कर देना, ठीक है। स्टार्टिंग वाले पॉइंट पर आना, इसको जीरो कर देना, ठीक है। यहाँ पे अब इसको हम यहाँ पे की फ्रेम देंगे, तो आप सबसे पहले तो आप जीरो पे कर देना, उसके बाद आप एक की फ्रेम देना यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे आप एक की फ्रेम देना और आगे की तरफ जाना, जैसे ये यहाँ पे आया था तो आप इसकी जो स्ट्रेंथ है उसको आप ऐसे बढ़ा देना, इतनी बढ़ा देना, ठीक है। उसके बाद वापस आप एंड वाले पॉइंट पर आना यहाँ पे और इसकी स्ट्रेंथ हमारी वापस आप बढ़ा देना, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ ऐसे ग्लो होते हुए आएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो ट्रांजिशन है वो पूरा का पूरा बन चुका है और यहाँ पे हम इसको सेव कर लेते हैं गैलरी में, क्योंकि हमारी वीडियो पूरी रेडी हो चुकी है। अब मैं थोड़ा सा एडजस्टमेंट करके इसको आपको पूरा वीडियो दिखाता हूँ।